आज जो हम ये फेस मास्क लगा रहे हैं तो ये थोड़ा आपको अजीब सा ज़रूर लगेगा, बट ये इस तरीके से इसलिए लगाना है क्योंकि हमें इसे ड्राई नहीं होने देना है फेस पे। तो कई बार ऐसा होता है कि पिगमेंटेशन वगैरह की जो हमें प्रॉब्लम होती है, टैनिंग की हमें प्रॉब्लम होती है, उसमें आप इस फेस मास्क को यूज़ कर सकते हैं। इवन अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं भी है और आपको स्किन केयर करनी है तब भी आप इस फेस मास्क को यूज़ कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट आपको स्क्रीन पे दिख गए होंगे, जैसे कि मैंने बॉयल्ड राइस लिया था, साथ में लिया था बनाना, बीट रूट, ऑरेंज जूस और थोड़ा सा कर्ड। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हमने कॉटन को अच्छे तरीके से पूरे तरीके से सोक कर दिया था और इसे फेस पे हमने लगा लिया था। लगाने के बाद आपको क्या करना है कि थर्टी टू फोर्टी मिनट तक ना इसे लगा के आराम से बेड पे स्लीप लेनी है, जिससे कि ये आपके फेस से रिमूव ना हो। इसी तरीके से एक पपाया मास्क भी बनता है जो कि मैंने अपनी क्लासेस के टाइम पे सीखा था, मैं वो भी आप सबके साथ शेयर करूँगी जल्दी से। तो इसको लगा के थर्टी मिनट छोड़ना है, उसके जैसे आप रिमूव करेंगे थोड़ी देर के लिए पानी से वॉश ना करें, हल्के हाथों से रब करें स्किन को और उसके बाद वॉश करें, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वीक में तीन बार।